हेलो एवरीवन, गुड इवनिंग सभी को, नमस्कार सभी को। वंस अगेन आप सभी का स्वागत है Unacademy की स्पेशल क्लास में, जिसका नाम है रेलवे की उड़ान। इसमें हम RRB, ntpc और Group D के सारे सेक्शंस को कवर कर रहे हैं। बहुत सारे बच्चे हमारे साथ में लाइव जुड़े हुए हैं, सभी लोगों का नमस्कार। तो कौन-कौन लाइव आ चुका है, जो लोग लाइव नहीं आए हैं वो भी फटाफट शेयर करें अपने दोस्तों में, अपने भाई बहनों में, ठीक है। तो सभी लोग फटाफट लाइव आ जाएं भाई। यस, सभी लोग लाइव हैं। राइट, आशीष जुड़े हैं, कविता जुड़ी हैं, ऋषभ जुड़े हैं, डीजे हैं, वर्षा कुमारी है, जितेंद्र पांडे हैं, ऋषभ पटेल हैं, कविता माथुर हैं। एवरीवन, सभी लोगों को नमस्कार। और क्या कह रहे हैं, क्या बातचीत कर रहे हैं आप लोग? बहुत ही अच्छी अच्छी बातचीत हो रही है। जोशी चौधरी जुड़ी हैं, गुड गुड इवनिंग जोशी। अभिषेक, अभिषेक पांडे जुड़े हैं। और कोई भी पर्सनल कमेंट नहीं करेगा, बिल्कुल सही कही है अभिषेक ने बात, कोई भी किसी भी पर्सनल कमेंट ना करे। कभी-कभी लोग बुरा मान जाते हैं, तो बेटर है कि आप लोग किसी भी तरीके का कोई कमेंट ना करें, वो आपके लिए बेहतर है। और साथ-साथ में जो व्यक्ति देख रहा है उसके लिए भी बेहतर है, क्योंकि कभी-कभी लोगों को लगता है कि नहीं ऐसा हम पे, मतलब हर कोई मजाक पसंद नहीं करता। तो मेक श्योर कि आप लोग किसी पे भी कोई भी पर्सनल कमेंट नहीं करेगा, राइट। क्लास को लाइक कर दो, जितने बच्चे देख रहे हैं उतने लाइक होने चाहिए हमारे पास में, ठीक है। तो आज की जो क्लास है, वंस अगेन रेलवे की उड़ान, ये बैच का नाम है जिस बैच में आप पढ़ रहे हैं, राइट। प्रीवियस क्वेश्चंस आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे, जो कि किससे बिलोंग करेंगे, जीए से और साइंस के। कौन-कौन से एग्जाम्स को ये कवर करती है क्लास। तो दो एग्जाम्स हैं, एक तो एन ntpc का जो सीबीटी 2 का एग्जाम है उसे कवर करती है, और साथ-साथ में RRB Group D का जो एग्जाम होने वाला है उसे कवर करती है। तो दो एग्जाम्स को ये मेनली कवर करता है, लेकिन इसके जो क्वेश्चंस हैं वो एसएससी में भी पूछे गए हैं, ntpc में भी पूछे गए हैं, जितने भी एग्जाम्स हो रहे हैं सभी एग्जाम्स में ये क्वेश्चंस पूछे गए हैं। तो क्लास की शुरुआत करते हैं बिना समय गवाए, बिना रुके, और आपके सामने इस क्लास का पहला प्रश्न जबरदस्त तरीके से आपके सामने आ चुका है। अंबुबाची मेला किस राज्य में आयोजित किया जाता है? मुझे इसके बारे में सारी डिटेल चाहिए। इस राज्य के बारे में कम से कम 1, 2, 3, 4, 5 डिटेल चाहिए। फटाफट कमेंट कर दो जरा एक बार। क्या आंसर होगा?
देखो दोस्तों, सबसे पहले जो अंबुबाची मेला है, जिस मंदिर पर ये लगता है उस मंदिर का नाम है कामाख्या देवी का मंदिर। क्या नाम है दोस्तों? कामाख्या देवी का मंदिर। इसी मंदिर पर यह मेला मनाया जाता है। जिस राज्य की बात कर रहे हैं वहां पे दोस्तों Manas national park, Kaziranga national park, Orang national park, ये सारे के सारे यहीं पर हैं। मानस और काजीरंगा दोनों ही इंपॉर्टेंट है, आप यहाँ पर याद रखना। यहाँ पर प्रमुख त्योहार और प्रमुख जो नृत्य है उसका नाम है बिहू। बिहू क्या है? यहाँ का नृत्य भी है और यहाँ का त्योहार भी है। इसी तरह सत्री एक शास्त्रीय नृत्य भी है। अच्छा दोस्तों, एक और इंपॉर्टेंट चीज है कि यहाँ पर विश्व का सबसे बड़ा माजुली, विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप है जिसका नाम है माजुली, और सबसे पहले जो एशिया के तेल के रिजर्व है वो यहीं पर पाए गए थे, जिनका नाम था Digboi. And the right answer will be Assam. Assam इसका सही उत्तर बन जाएगा। मोस्टली बच्चों ने आंसर सही दिया है, then amazing thing. तो अगर हम असम की बात करें तो फेमस फेस्टिवल में आता है बिहू फेस्टिवल, अंबुबाची फेस्टिवल और माजुली फेस्टिवल। इसके साथ साथ में यहाँ पे दिहिंग पटकाई फेस्टिवल भी मनाया जाता है, Dihing Patkai festival. Important protected area में मानस आता है, ओरांग आता है, डिब्रू आता है, डा, डांस में बिहू आता है और सत्री आता है। ठीक है भाई मेरे स्टेट एनिमल यहाँ पे क्या है? भारतीय गेंडा है। ट्राइब्स यहाँ पर बोरो, धीमसा, सोनोवाल और गारो पाई जाती हैं। फेमस फॉर माजुली डेल्टा इसके लिए फेमस है। नेक्स्ट क्वेश्चन, रामकृष्ण मिशन की शुरुआत कब हुई थी? दोस्तों रामकृष्ण मिशन की शुरुआत किसने की थी? स्वामी विवेकानंद। आंसर दो, आंसर आने लगा है। ललित ने आंसर दे दिया है। पवन रजक काफी दिन के बाद दिख रहा हो लड़के, कैसे हो? दूसरा हंड्रेड परसेंट सही बता रहे हैं, बी ए हंड्रेड परसेंट है। अच्छा, अठारह सौ संतानवे will be the right answer. उन्नीस सौ पांच में बंगाल का विभाजन हुआ था, याद कर लो। उन्नीस सौ में भी कुछ अगर याद करने को तो याद कर लो कि सबसे पहले जो है भारत ने ओलंपिक में पार्टिसिपेट किया था वो था उन्नीस सौ का ईयर, नाइनटीन हंड्रेड का ईयर। तो अठारह सौ संतानवे में मुख्य रूप से रामकृष्ण की शुरुआत होती है, स्पिरिचुअल ऑर्गेनाइजेशन था। नेक्स्ट क्वेश्चन, बजट दो हज़ार बीस में ध्यान देना, सरकार ने अलग-अलग जगह पर अपने गोल्स बनाए। जब सरकार दो हज़ार चौदह में आई तो उसने कहा कि दो हज़ार हम अठारह तक पूरे देश को कैसा कर देंगे, हर घर से नल का पाइपलाइन का पानी पहुंच जाएगा। दो हज़ार अठारह तक। फिर दो हज़ार अठारह में कहा दो हज़ार बीस तक, और फिर दो हज़ार बीस में दोबारा से लक्ष्य रखा गया कि हम इस साल तक हर घर में वाटर की पाइपलाइन पहुंचा देंगे। कब तक का लक्ष्य रखा गया? दो हज़ार बाईस का लक्ष्य रखा गया, रख, लक्ष्य रखा गया या फिर दो हज़ार चौबीस का? तो आंसर बनेगा अब हो गया है दो हज़ार चौबीस। मतलब दो हज़ार चौबीस तक पूरी तरीके से हर किसी घर के घर में जो पानी आएगा वो पाइपलाइन से साफ पानी पहुंचेगा।
ये लक्ष्य रखा गया है सरकार का। किस मिशन के तहत? जल जीवन मिशन या फिर हर घर जल योजना। दो योजनाएं आपको याद रखनी है, जल जीवन मिशन, हर घर जल योजना। गोलाकुंडा का किला कहां पर स्थित है? दोस्तों गोलाकुंडा के किला के बारे में इंपॉर्टेंट चीज है कि कुली कुतुब शाह जहां पर है, उन, जहां पर यह है उसका जो संस्थापक है वह है कुली कुतुब शाह। क्लियर है भाई मेरे, बात समझ में आ रही? हाँ, गो द फर्स्ट स्टेज इसने हर घर योजना अपनाई है, बिल्कुल सही है। बीस आंसर दे रहे हैं हैदराबाद, पवन आंसर दे रहे हैं हैदराबाद, कविता आंसर दे रही है, आंसर दे रही है, तो राइट आंसर will be दोस्तों Hyderabad is the right answer. Golconda का किला कहां पर है? हैदराबाद में ही है। और दूसरी इंपॉर्टेंट चीज, कुली कुतुब शाह का निर्माण किया गया था। आगरा शहर का संस्थापक सिकंदर लोदी है। लखनऊ शहर अवध में आता है, है ना, वाजिद अली वगैरह थे इसके। और दिल्ली को एक राजा था जिसका नाम था अनंगपाल तोमर। क्या नाम था? अनंगपाल तोमर। तो तोमर राजाओं के द्वारा दिल्ली को बसाया गया था, जिनमें मुख्य रूप से अनंगपाल तोमर का नाम आता है। अगला प्रश्न, तो आप देख सकते हैं गोलाकुंडा का नए कुतुब शाही राजवंश के द्वारा इसे श्री श्री के शुरू किया गया था। हीरो की खाने के लिए प्रसिद्ध है, कुलूर खान खदान के आसपास जो गोलाकुंडे के बड़े हीरे के व्यापारिक केंद्र के रूप में विकसित हुआ था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, अलाउद्दीन खिलजी किसका दरबारी कवि कौन था? अलाउद्दीन खिलजी, वही अलाउद्दीन खिलजी जिसने हजार दीनार में एक व्यक्ति को खरीदा, इसीलिए इस व्यक्ति को हजार दीनारी कहा गया। वही अलाउद्दीन खिलजी जिसकी, जिसके संदर्भ में एक एक कहानी लिखी गई जिसका नाम था पद्मावत, है ना। मलिक काफूर की बात हो रही है जिससे हजार दिनार में खरीदा था और मलिक काफूर को ही दक्षिण की विजय पर भेजा था। अच्छा, सबसे ज्यादा सख्त बाजार प्रणाली भी अलाउद्दीन खिलजी लेके आया था। अलाउद्दीन खिलजी का जो दरबारी कवि था उनका नाम था अमीर खुसरो। क्या नाम था दोस्तों? अमीर खुसरो। अच्छा, अमीर खुसरो को दोस्तों तोता ए हिंद कहते हैं, क्योंकि इन्होंने आठ से ज्यादा राजवंशों को देखा है देखा है तो उन्हें तोता ए हिंद कहते हैं। एक और इंपॉर्टेंट चीज बताता हूं दोस्तों कि अमीर खुसरो को तबला का जनक कहा जाता है। किसका जनक कहा जाता है दोस्तों? तबला का जनक इन्हीं को कहा जाता है अमीर खुसरो को। जयदेव ने गीत गोविंद पुस्तक को पुस्तक को लिखा है और मलिक मोहम्मद जैसी ने लिखी है पद्मावत। कालिदास के बारे में ऑलरेडी हम बता चुके हैं कि उन्होंने कौन कौन सी किताबें लिखी हैं। तो अमीर पूरा नाम क्या था? अबू अल हसन खुसरो, जिन्हें अमीर खुसरो के दलगी के नाम से जाना जाता था। एक भारतीय सूफी गायक थे और दिल्ली सल्तनत के अधीन रहते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, डूरंड कप 2019 किसने जीता है? डूरंड कप 2019 इनमें से किसके द्वारा जीता गया है? आशीष आंसर दिया है, कविता ने आंसर दिया है, जिसकी किताब बुक है तुगलक नामा, बिल्कुल सही।
कालिदास की किताबें हैं, अभिज्ञान शकुंतलम है, ऋतु संहार है। किसके द्वारा जीता गया है? डूरंड कप। इसके पहले 2018 में हुआ, 2019 में हुआ, अभी तक हुआ नहीं है। लास्ट जो डूरंड कप हुआ था वो 2019 में हुआ था। डूरंड कप किसका होता है दोस्तों? फुटबॉल का होता है, है ना। किसका होता है? फुटबॉल का होता है। और गोपुरम केरल ने इसे जीता था। राइट आंसर ए बनेगा। पवन ने आंसर सही दिया, पवन रजक ने आंसर सही दिया था, राउडी राजा ने सही आंसर दिया था, है ना, आ, सादिया ने सही आंसर दिया था, जितेंद्र ने सही आंसर दिया था, डीजे ने सही आंसर दिया था। राइट आंसर बनेगा Gopuram Kerala will be the right answer. Football tournament था एशिया का, 1988, 1888 में इसकी शुरुआत हुई थी, याद रखेंगे सभी लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस भारतीय प्रधानमंत्री को पाकिस्तान का सर्वोच्च नागरिक सम्मान प्राप्त हुआ है? कौन है प्रधानमंत्री है? इनके बारे में मैं दो हिंट आपको देना चाहता हूं। ये भारत के दूसरे उप प्रधानमंत्री थे, second deputy prime minister of India, Indira Gandhi ji के समय पर बने। और ये भारत के सबसे <coughs> बूढ़े प्रधानमंत्री भी का खिताब भी इन्हीं के पास में जाता है। तो भारत के सबसे बूढ़े प्रधानमंत्री और दूसरे डेप्यूटी प्राइम मिनिस्टर, तो बनेगा आंसर क्या हमारा बन जाएगा मोरारजी देसाई। बाकी तो आप देख सकते हो एलिमिनेट करके वैसे ही निकल जा रहा है। भारत के सबसे यंगेस्ट प्राइम मिनिस्टर थे Rajiv Gandhi. Youngest prime minister कौन थे? राजीव गांधी। तो मोरारजी देसाई को पुरस्कार दिए, ये पुरस्कार पाने वाले पूर्व प्रधानमंत्री मोरारजी देसाई हैं, एकमात्र हैं, इनके पहले इन किसी को नहीं दिया गया, ये भी आप याद रखेंगे। पाकिस्तान का जो स्वतंत्रता दिवस है वो 14 अगस्त को मनाया जाता है। गीत गोविंद के लेखक जो जयदेव हैं वो किस शताब्दी के लेखक हैं? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। और जनरली इस तरीके के क्वेश्चन पूछे नहीं जाते कि लेखक का सदी पूछा जाए कि किस सदी में उन्होंने ये चीजें लिखी हैं, लेकिन क्वेश्चन पूछा गया है और बढ़िया तरीके से भी पूछा गया है, तो मतलब यह है कि बढ़िया प्रश्न है। गीत गोविंद के लेखक जो हैं वो जयदेव किस शताब्दी के लेखक हैं? बताओ आंसर क्या बनेगा? प्रद्युम्ना महापात्रा आंसर दिए हैं, पवन ने आंसर दिया है, सुरसुरी ने आंसर दिया है, ऋषभ ने आंसर दिया है, कविता आंसर दे रही है, मोस्ट बच्चे आंसर दे रहे हैं। तो आंसर क्या बनेगा दोस्तों? बारहवीं सदी के, बारहवीं शताब्दी के लेखक थे। राइट आंसर बनेगा ट्वेल्थ। ट्वेल्थ सेंचुरी हिंदू पोएट थे जिनका नाम था जयदेव। इन्होंने कृष्ण और गोपियों के बीच का जो संवाद है उसको लिखा है गीत गोविंद में। ठीक है भाई, नेक्स्ट क्वेश्चन, केन नदी कौन सी पर्वत श्रृंखला से निकलती है? बढ़िया प्रश्न, एक और अच्छा प्रश्न।
जो केन नदी है वो किस पर्वत श्रृंखला से निकलती है? अरावली पर्वत श्रृंखला। हिमालय में अगर हम बात करें तो सिंधु सत, सिंधु है, सतलुज है, सिंधु है, सतलज है, ब्रह्म गंगा है, है ना, ब्रह्मपुत्र है, इधर गंडक है, कोसी है, ये सारी हिमालय की नदियां उत्तरी मैदान की नदियां हैं। अरावली की अगर हम बात करें, अरावली, अरावली पर्वत में कौन सी जो पहाड़ियां निकलती हैं, तो अरावली में पता होना चाहिए अगर आपको नर्मदा वगैरह निकलती हैं। अब वो क्या कह रहा है कि केन नदी, तो केन नदी कैमूर की पहाड़ियों से निकलती है। ना कैमूर की पहाड़ी है कहाँ पे, तो जरा ध्यान से देखो, ये केन नदी है, ये दिख रहा है आपको, ये केन नदी है और यहीं पर कैमूर की पहाड़ियां हैं जहां से ये निकलती है। So Ken river, one of the major river of Bundelkhand region of the central India, flows through the two state Madhya Pradesh and Uttar Pradesh. दो जगह से निकलती है और ये यमुना की भी ट्रिब्यूटरी है। तो आगे जाके ये यमुना नदी जो आ रही है यहाँ से, इसी में जाके ये मिल जाती है और फाइनली में जाके गंगा मिल जाती है। तो ये भी आप याद कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, पानी में नमक मिलाने पर उसके क्वथनांक में क्या परिवर्तन आएगा? हाँ, कैमूर बिहार में, लेकिन वो पहाड़ियां हैं, लंबी लंबी दूरी तक तय करती है। भारत में, सॉरी, पानी में नमक मिलाने पर, दोस्तों पानी में कुछ भी मिलाओ, नमक मिलाओ, शक्कर मिलाओ, कुछ भी कंकड़ मिलाओ, कोई भी इंप्योरिटी मिलाओगे, पानी का जो क्वथनांक है, जो बॉइलिंग पॉइंट है, वो हमेशा ज्यादा होगा और पानी का फ्रीजिंग पॉइंट हमेशा क्या हो जाएगा, हमेशा कम हो जाएगा। तो ये चीज हमेशा याद रखना कि कोई भी चीज मिलाने पर उसका क्वथनांक हमेशा बढ़ता है और हिमनांक हमेशा घटता है। B will be the right answer. इसीलिए कभी-कभी हम लोग जब राजमा बनाते हैं, छोले बनाते हैं, तो बेकिंग सोडा डाल देते हैं। बेकिंग सोडा से क्या होता है, उसका बॉइलिंग पॉइंट बढ़ जाता है। 100 डिग्री पर बॉईल करने की जगह पानी अब 120 डिग्री सेल्सियस पर बॉईल कर रहा है। अगर टेम्परेचर ज्यादा होगा तो खाना जल्दी पकेगा। तो खाना को अगर जल्दी पकाना है, जल्दबाजी है, भूख लग रही है, तो क्या करो, कुछ ना कुछ इंप्योरिटी डाल दो। थोड़ी सी इंप्योरिटी भी काम करेगी। बेकिंग सोडा डाल सकते हो, नमक डाल सकते हो, कोई भी चीज डाल सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन, 2019 का फीफा वर्ल्ड कप कहां पर आयोजित हुआ था? दोस्तों अंतिम समय, ये वीमेन का लिखा है जो आपको कंफ्यूज कर सकता है, क्योंकि 2019 में मेंस वाला फीफा वर्ल्ड कप नहीं हुआ था, 2018 में हुआ था। तो 2018 का जो फीफा वर्ल्ड कप है ये कहां पर हुआ था? तो अगर हम प्लेस की बात करें तो प्लेस हमारा है रशिया। कहां पर हुआ था? रशिया में। और अगर आपसे पूछा जाए कि विनर कौन था, किसने ये जो टूर्नामेंट जीता था, तो विनर था फ्रांस। विनर कौन था दोस्तों? फ्रांस था। लेकिन यहां पे पूछा गया है कौन सा, विमेंस वाला, विमेंस का कहां पर हुआ था? चीन में हुआ था, भारत में हुआ था, नेपाल में हुआ था, फ्रांस में होता। तो दोस्तों जो जीता है वहीं पर हुआ था। तो आप वैसे ही समझ लो कि दोस्तों भारत में हो नहीं सकता, नेपाल में हो नहीं सकता, या तो चाइना होगा या फ्रांस होगा। France is the right answer, France is the right answer. थोड़ा दिमाग लगाओ, लॉजिक लगाओ, अपने आप आंसर आ जाएगा। तो 2019 का जो फीफा विश्व कप है वो महिला फीफा विश्व कप आठवां संस्करण था, जो कि कहां पर फ्रांस में आयोजित किया गया था। आने वाला जो फीफा वर्ल्ड कप है वो कतर में होगा 2022 का। 2022 का कहां पे होगा? कतर में होगा, याद रखना। द पोस्ट ऑफिस पुस्तक के लेखक कौन है? Who is the writer of the book the post office? फटाफट कमेंट कर दो भाई मेरे, पोस्ट ऑफिस के लेखक कौन है? कमेंट करो। पोस्ट ऑफिस जिन्होंने जिन्होंने गीतांजलि लिखी है, राइट, जिनको जिन्होंने भारत का राष्ट्रगान लिखा है, जिन्होंने बांग्लादेश का राष्ट्रगान लिखा है, और उन व्यक्ति का नाम क्या है? Rabindranath Tagore is the right answer. Mahatma Gandhi के द्वारा हिंद स्वराज लिखी गई है, महात्मा गांधी के द्वारा माई एक्सपेरिमेंट विद ट्रुथ लिखी गई है, महात्मा गांधी के द्वारा इंडियन ओपिनियन और यंग इंडिया पत्रिकाओं का संपादन किया गया है। सुभाष चंद्र बोस के द्वारा एक किताब लिखी गई है जिसका नाम है इंडिया स्ट्रगल। याद रखना ये किताब किसके द्वारा लिखी गई है? सुभाष चंद्र बोस के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन, तो अगर हम सुभाष चंद्र बोस की सॉरी रविन्द्रनाथ टैगोर की बात करें तो उनकी किताब है द पोस्ट ऑफिस। इसके अलावा और भी बहुत सारी किताबें लिखी हैं, गीतांजलि, रविन्द्रनाथ टैगोर, गोरा, रविन्द्रनाथ टैगोर, द वर्क, इसके अलावा the home and the world, the home and the world किसके द्वारा लिखी गई है? रविन्द्रनाथ टैगोर के द्वारा। चोकर वाली रविन्द्रनाथ टैगोर, काबुली वाला Rabindranath Tagore, the post office Rabindranath Tagore, ठीक है, ये सभी सभी की सभी किताबें रविन्द्रनाथ टैगोर के द्वारा लिखी गई हैं। अगला प्रश्न, सितंबर 2020 तक कौन सा नेता लोकसभा में सबसे लंबे समय तक सदस्य रहा है? सबसे लंबे समय तक ये 11 लोकसभा जीत चुके हैं, मतलब 55 साल तो ये एमपी रहे हैं, 55 साल, सोचिए आप <laughs> 11 साल तक। आंसर दो फटाफट और लाइक करते चलो भैया मेरे, लाइक करते चलो। शशि थरूर होगा नहीं, मनमोहन सिंह होगा नहीं, राहुल गांधी तो बने ही नहीं है, बात ही खत्म हो गई, बात ही खत्म हो गई, बात ही खत्म हो गई। Indrajit Gupta is the right answer. तो अगर आप तुक्का भी लगाओगे तो भी आंसर बनेगा। इंद्रजीत गुप्ता लगभग लगभग 12 लोकसभा चुनाव चुनाव लड़े हैं, जिनमें से इन्होंने 11 जीत हासिल की है। अब आप समझ लीजिए कि कितने साल तक चुनाव ही लड़ रहे हैं। From 1996 to 1998, he served as the Home Minister in the United Front government of Prime Minister H.D. Deve Gowda and I.K. Gujral. तो इतने साल तक ये क्या रहे हैं, यूनियन होम मिनिस्टर रहे हैं। ठीक है भाई, कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया से ये बिलोंग करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन क्या है? द फोंगपुई ब्लू माउंटेन कहां पर स्थित है? मणिपुर, मिजोरम, असम और Sikkim. The Phawngpui blue mountain कहां पर स्थित है? दुर्गा कह रही कि लाइक तब करूंगा जब सर जब मेरे खांसी की दवाई <laughs> बताओगे। आज खांसी हमारी सही नहीं हुई <laughs> तुम्हारी खांसी सही हो जाएगी, लेकिन फिर भी बहुत सारे मार्केट में दवाई हैं। अब डॉक्टर उस मेडिकल वाले के पास चले जाओ, कह दो खांसी प्रॉब्लम हो रही है, वो दे देगा। आंसर दो। Ritesh Gupta, hello DJ, hello Ritesh, hello everyone. Sursuri कह रहा है मिजोरम होगा। फोंगपुई ब्लू माउंटेन कहां पर स्थित है? पता है या तुक्का लगा रहे हो? मुझे तो यही लग रहा है तुक्का लगा रहे हो तुम लोग। Mizoram is the right answer, Mizoram is the right answer. Mizoram में ही है, तो मिजोरम में फोंगपुई सबसे ऊंची चोटी है, ये भी याद रखना। अब यहाँ पर नेशनल पार्क पूछे जाते हैं, तो मुरलीन नेशनल पार्क मैंने बहुत बार बताया है, बट फिर भी आप लोग बार बार भूल जाते हैं। और एक टाइगर रिजर्व भी है जिसका नाम है डम्फा टाइगर रिजर्व। तो मुरलीन नेशनल पार्क और डम्फा टाइगर रिजर्व दोनों ही इंपॉर्टेंट है, दोनों महत्वपूर्ण है, ठीक है भाई। यहाँ का एक डांस फॉर्म है जिसे कहते हैं खुल्लम और शैरो, ठीक है, क्या नाम है? खुल्लम, शैरो और चलम। और ये है पावनपुरी का ब्लू माउंटेन पार्क। किस संविधान संशोधन के तहत लोकसभा में केंद्र शासित प्रताप, केंद्र शासित प्रदेशों का प्रतिनिधित्व 25 से घटाकर 20 कर दिया गया है? पहले जो यूटी थी, यूनियन टेरिटरी की जो लोकसभा सीटें थी वो 25 हुआ करती थी, उन्हें 1973 के में घटाकर 20 कर दिया गया। आपको बताना कि संविधान संशोधन कौन सा, तो बढ़िया प्रश्न है, आंसर दो फटाफट, बताइए। 30 संविधान संशोधन, 31, 17 या 29। काफी सारे बच्चे आंसर सही देना, राइट आंसर है 31 जो कि 1973 में हुआ था। थोड़ा दिमाग यहां लगा लेते, ये मैंने ऑलरेडी हिंट बता दिया था आपको कि 1973 में हुआ था। 29 जो हेलो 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 हेलो, पता नहीं कौन है भाई, फोन करके बोल ही नहीं रहा है, केवल सुन रहा है आवाज।
ठीक है, next question, Panna tiger reserve से कौन सी नदी गुजरती है? कहां पर है पन्ना? पन्ना की तमन्ना है कि हीरा मुझे मिल जाए, गाना तो सुना ही होगा, मतलब पन्ना हीरे की खान है, याद आ रहा है कि नहीं आ रहा है? हीरे की खान है। और पन्ना कहाँ पे है? मध्य प्रदेश में है। भारत में अकेली यही हीरे की खान है। अब मध्य प्रदेश में कौन सी नदी गुजर रही है? गंगा गुजरेगी नहीं मध्य प्रदेश में, ब्रह्मपुत्र गुजरेगी नहीं मध्य प्रदेश में, राइट। अब या तो केन होगी या फिर यमुना होगी। और जहां तक मुझे ज्यादा लग रहा है कि जो यमुना का क्षेत्र वो भी बहुत ही कम है, तो केन ही राइट आंसर बचा। तो अगर आपको क्वेश्चन नहीं भी आता तो घबराने की जरूरत नहीं, एक बार ऑप्शन को गंदी नजरों से देखो। ऑप्शन ही आपसे चिक चिक के कहेगा कि भाई साहब हम ही हैं, काहे के लिए इधर उधर देख रहे हो, है ना। वो डायलॉग होता है ना, आपके ध्यान किधर है, आंसर इधर है। तो ध्यान से अगर देखोगे तो अपने आप ही आंसर मिल जाएगा। Ken is the right answer. तो केन नदी पन, पन्ना टाइगर रिजर्व से होकर गुजरती है। पन्ना राष्ट्रीय उद्यान भारत में मध्य प्रदेश के पन्ना और छतरपुर जिले में स्थित एक राष्ट्रीय उद्यान है। नेक्स्ट, ऐसा माना जाता है कि पांडवों ने अपना अधिकांश समय पन्ना में बिताया था, इसका उल्लेख महाभारत में भी है, है ना। तो पन्ना बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। जो पांडव वगैरह थे वो यहाँ पर रहे थे, काफी समय तक उन्होंने गुजारा था। एक और इंपॉर्टेंट चीज है कि महाभारत का फारसी में अनुवाद अकबर ने करवाया था, जिसका नाम था रज्मनामा। बदायूनी ने इसको इसको अच्छे तरीके से अनुवाद किया था, ठीक है। अखिल भारतीय सेवाएं, all India services, all India services, तो वो कह रहे हैं कि ऑल इंडिया जो सर्विसेज है वो किस अनुच्छेद के तहत इनका उल्लेख किया जाता है, ठीक है। हाँ, गंदी नजरों का मतलब वो वाली नजरें नहीं है, मतलब पढ़ाई वाली नजरें हैं। तुम गलत सोचोगे फिर कहोगे देखो टीचर क्या बता रहा है। ऑल इंडिया सर्विसेज आर्टिकल 312 आंसर सही, आर्टिकल 312 आंसर सही। आर्टिकल 315 नहीं है, ऑल इंडिया सर्विसेज की बात कर रहे हैं। आर्टिकल 315 में पीएससी की बात होती है। पीएससी मतलब जो स्टेट लेवल की होती है, जैसे UP PSC, B W PSC, BP B W का मतलब बिहार पीसीएस है ना, और बिहार और क्या कहते हैं बंगाल पीसीएस। तो पीएससी जो होती है वो राज्य सरकार, राज्य की जो लोक सेवा आयोग होता है वो 315 में आता है, और ऑल इंडिया सर्विसेज आर्टिकल 312 में आता है, ठीक है। इसी तरीके से आर्टिकल 320 में कहा गया है कि इनका फंक्शन क्या होगा, कैसे कार्य करेंगी जो पब्लिक सर्विस कमीशन है वो, उनका कार्य क्या होगा, कितने अध्यक्ष होंगे, उनका कार्यकाल क्या होगा, वगैरह वगैरह, ठीक है भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्रिस्टल अवार्ड 2020 के विजेता कौन है? क्रिस्टल अवार्ड 2000, कविता कह रही हम अच्छी नजरों से भी देख लेते हैं। <laughs> हाँ अच्छी बात है, बिल्कुल बहुत ही बढ़िया है फिर तो। <laughs> क्या होगा answer? Deepika Padukone is the right answer. Deepika Padukone is the right answer. तो दीपिका पादुकोण आप देख सकते हैं, इनको क्रिस्टल अवार्ड से दिया गया था, ठीक है। क्यों दिया गया था? तो इन्होंने स्थायी बदलाव लाने के लिए और, और महिलाओं के लिए उन्होंने काम किया था, वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की तरफ से दिया है, पर्यावरण के लिए दिया गया था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सर्वाधिक आर्किड फोर्स, आर्किड क्या फूल होते हैं? आपने देखा होगा कि ये कुछ इस तरीके से मान लो जैसे गुलाब होता है ना, तो एग्जैक्टली गुलाब तो नहीं, लेकिन आर्किड का अपने आप में एक फूल होता है। तो आर्किड के जो बहुत सारे फॉरेस्ट है, येलो कलर का होता है, वो किस राज्य में है, ये क्वेश्चन पूछा गया है। तो मैं हिंट देता हूं आपको, देखते हैं आप लोग बता पाते कि नहीं बता पाते। हिंट मैं आपको ये दे रहा हूं, जिस राज्य में ये आर्किड के सबसे ज्यादा फॉरेस्ट हैं वो राज्य, आ, क्या हिंट दूं जो आप लोग जल्दी से पकड़ ना पाओ? ऐसी कोई हिंट है नहीं जो आप पकड़ना पाओ तो पकड़ लोगे। देखो आंसर भी आने लगा है, Arunachal Pradesh is the right answer, Arunachal Pradesh is the right answer. देख लो यहाँ पे, तो ये, ये है आर्किड, आप देख सकते हैं ये पीला कलर और साथ साथ में पर्पल कलर के होते हैं और पूरे के पूरे बड़े बड़े नेशनल पार्क ही इसके हैं, राइट। कैपिटल ईटानगर है, यहाँ पे नामदफा नेशनल पार्क है, कामलेक वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है और दिबांग वाइल्ड लाइफ सेंचुरी भी है। यहाँ पे कुछ त्योहार मनाए जाते हैं जिनमें श्यांग रिवर फेस्टिवल है, ठीक है, पांगसू दर्रा है, यहाँ पर विंटर फेस्टिवल है, zero fest, zero festival of music है, ये सभी यहाँ पर मनाए जाते हैं। अनुच्छेद 368 भारतीय संविधान का सबसे महत्वपूर्ण अनुच्छेद। क्यों महत्वपूर्ण है? क्योंकि ये हमें बताता है कि अगर कोई त्रुटि संविधान बनाते समय संविधान निर्माताओं से हो गई है तो भविष्य के जो संविधान निर्माता है, भविष्य की जो संसद है, उसमें कुछ ना कुछ बदलाव कर सकते हैं और इसी बदलाव को कहते हैं संविधान का संशोधन। क्या कहते हैं दोस्तों? संविधान का संशोधन आर्टिकल 368 से जुड़ा हुआ है। संविधान संशोधन की जो प्रक्रिया है ये दोस्तों साउथ दक्षिण अफ्रीका से ली गई है। संविधान संशोधन की जो प्रक्रिया है ये कहां से ली गई है?
दक्षिण अफ्रीका से ली गई। एक क्वेश्चन और पूछा जाता है कि संविधान संशोधन किस तरीके से कर सकते हैं, तो एक तो साधारण बिल लाके कर सकते हैं और एक विशेष बिल लाके कर सकते हैं। तो विशेष वोटिंग होती है उसके लिए दो तिहाई बहुमत होनी चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, तो संविधान संशोधन, power of the parliament to amend the constitution, ये जो है वो आर्टिकल 368 में आता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बॉलीवुड की भव्य बूढ़ी महिला, द ग्रैंड ओल्ड लेडी, किसे माना जाता है? वो गाना सुना है ना आपने, वो मेरी ज़ोहरा सभी तुझे मालूम नहीं, मैं अभी तक हूं हंसी, समझ रहे नहीं समझ रहा हो? <laughs> और तू जवां। तो दोस्तों Zohra Sehgal, Zohra Sehgal is the right है ना। Grand old man of India किसे कहते हैं? ज़ोहरा सहगल से। ऐसे याद करके देख लो, है ना, याद करने का तरीका है, तू मेरी ज़ोहरा सभी, तो ज़ोहरा उन्हीं को किया कहा गया है। ये है ज़ोहरा सहगल जो कि काफी ओल्ड है, काफी पुरानी, लेकिन बहुत ही अच्छी एक्ट्रेस रही हैं। ज़ोहरा मुमताज सहगल इनका पूरा नाम था, इंडियन एक्ट्रेस हैं ज़ोहरा मुमताज सहगल, ठीक है भाई। नाइनटीन फोर्टीज के टाइम पर उन्होंने काफी सारे फिल्में की हैं, काफी सारे जो है वो, वो किए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, सबसे उष्ण ग्रह कौन सा है? हाँ, मदर इंडिया मूवी, बहुत बढ़िया, बहुत ही बढ़िया, नरगिस नहीं है। आगे दो आंसर क्वेश्चन दो। सबसे गर्म ग्रह कौन सा है? बुध है, शुक्र है, पृथ्वी है, मंगल है। तो दोस्तों अगर हम बुध की बात करें, ये तो सबसे छोटा ग्रह है और सूर्य के सबसे नजदीक है, लेकिन फिर भी गर्म क्यों नहीं? क्योंकि आकार बहुत छोटा। सबसे गर्म ग्रह कौन सा है? शुक्र है। इसे पृथ्वी की बहन कहते हैं। क्या कहते हैं? पृथ्वी की बहन कहते हैं। सांझ का तारा कहते हैं, सांझ का तारा कहते हैं, सुबह का तारा कहते हैं, सुबह का तारा कहते हैं, चमकीला तारा कहते हैं। ये सभी चीजें यही है। वीनस शुक्र को कहते हैं, राइट। अर्थ और उसके बाद मंगल। मंगल के दो उपग्रह हैं दोस्तों, एक का नाम है फोबोस और एक का नाम है डीमोस। लेकिन आपको पता होना चाहिए कि बुध और शुक्र इन दोनों का भी जीरो जीरो जो है आर्टिफिशियल सैटेलाइट है, कोई इनके उपग्रह नहीं। प्रख्यात बोरोबुदूर बुद्ध मंदिर, बोरोबुदूर का बुद्ध मंदिर कहां पर स्थित है? नेपाल में, श्रीलंका में, इंडोनेशिया में, मलेशिया में। बोरोबुदूर का बुद्ध मंदिर कहां पर स्थित है? नेपाल, श्रीलंका, इंडोनेशिया, मलेशिया। हाँ, एटमॉस्फेयर नहीं है मरकरी, बिल्कुल सही। <clears throat> पवन ने आंसर दिया है, आशीष ने आंसर दिया है, आ, मुजाहिद खान ने आंसर दिया है।
राकेश कुमार मीना ने आंसर दिया है, द राइट आंसर दोस्तों Indonesia will be the right answer. जो बोरोबुदुर मंदिर, ये बौद्ध मंदिर आप देख सकते हैं, ये बौद्ध मंदिर है जो कि मुख्य रूप से कहां पर है? इंडोनेशिया, ठीक है। इसे सेवेंथ सेंचुरी में बनाया गया था, ठीक है। महायाना बुद्ध टेम्पल है, याद रखेंगे ये लोग, ठीक है। और मेलांग रेजेंसी में ये मौजूद है। नेक्स्ट क्वेश्चन, दिल्ली सल्तनत की एकमात्र महिला शासक, ये तो मुझे लगता है कि सेवेंथ क्लास के बच्चे से पूछा जाए तो वो भी बता देगा, ठीक है। सेवेंथ क्लास का बच्चा भी इसका सही आंसर देगा क्योंकि उसे पता है, उसने हजार बार पढ़ रखा है। जब भी बात क्या होगा आंसर बता भाई? चांद बीबी, नूरजहां, रजिया सुल्ताना और मुमताज महल। चौबीस का आंसर हो जाएगा रजिया सुल्ताना। रजिया सुल्ताना जो कि इल्तुतमिश की पुत्री थी। किसकी पुत्री? इल्तुतमिश की पुत्री थी। और इल्तुतमिश ने इनको ही बनाया था, लेकिन चूंकि महिला थी, महिला होने के कारण इनको अपनी जान से हाथ धोना पड़ा। इन्होंने शादी की थी अल्तुनिया से। हम्म, कंबोडिया में ओमकारनाथ का मंदिर है, बिल्कुल सही है। आगे चलें, किस वंश के बाद में मौर्य वंश की जगह दी? और उन्होंने सिजदा पे भी रोक लगा दी थी, सिजदा पाबोस पर रोक लगा दी थी रजिया सुल्ताना ने। किस वंश के बाद में मौर्य वंश ने जगह दी? तो मौर्य वंश की अगर हम बात करें तो चंद्रगुप्त मौर्य पहले शासक, उसके बाद में बिंदुसार, उसके बाद में जो है वो अशोक, और फिर आगे जाके बहुत सारे शासक आते गए। अंतिम जो शासक था उसका नाम था बृहद्रथ। क्या नाम था? बृहद बृहद्रथ, ठीक है। और इसको हराया था पुष्यमित्र। पुष्यमित्र आगे लगा दूंगा तो पता ही चल जाएगा आपको। तो पुष्यमित्र शुंग, बृहद्रथ को हराया था पुष्यमित्र शुंग ने। और किस वंश की स्थापना की थी? पुष्य शुंग वंश की स्थापना की थी। A will be the right answer, ठीक है। पता चल रहा है, प्रॉपर समझ में आ रहा है। दूसरी एक और इंपॉर्टेंट चीज है कि मौर्य साम्राज्य के समय भारत का यह मौर्य साम्राज्य का जो शासन था वो सबसे बड़ा था। आप देख सकते हो कहां से कहां, नीचे से लेकर ये पूरा अफगानिस्तान, पाकिस्तान और ये पूरा का पूरा क्षेत्र मौर्य साम्राज्य के एम्पायर में आता था। ये दो सौ पैंसठ बीसी की बात हो रही है, वो काफी पुराना, बहुत बड़ा क्षेत्रफल था भारत का, ठीक है। Next question, golden rock pagoda गोल्डन रॉक पगोडा किस देश में स्थित है? गोल्डन रॉक पगोडा के बारे में इंपॉर्टेंट चीज है कि यहाँ पर एक पत्थर, दो पत्थर है, एक ऐसे है और दूसरा बहुत बड़ा पत्थर बहुत ही छोटी सी जगह में ऐसे लटका हुआ। तो अधिकतर लोग इसको, इसके दर्शन करने जाते हैं कि इतना भारी पत्थर लटका कैसे हुआ है विदाउट सपोर्ट के, इसीलिए इसे कहा जाता है रॉक पगोडा पेंग, रॉक, गोल्डन रॉक पगोडा मंदिर, जो कि कहां पर है? म्यांमार में। राइट आंसर क्या बनेगा? म्यांमार। अब आप देख सकते हैं ये है वो पत्थर जिसके बारे में हम बात कर रहे हैं। ये पूरा का पूरा गोल्डन के और जो, जो होता है ना, जो पानी होता है उससे पूरा का पूरा बनाया गया है। और ये जो है वो टेम्पल है, गोल्डन रॉक पगोडा टेम्पल। अब इसी तरीके से एक नेपाल की अगर हम बात करें तो नेपाल में पशुपतिनाथ का मंदिर है, तो दूसरा जो पिक्चर है वो पशुपतिनाथ के मंदिर का है। पीडीएफ का फुल फॉर्म क्या है? What is the full form of PDF? Print document folder, portable document format, pre defined folder और प्रोग्राम डॉक्यूमेंट फाइल। आपको बताना है कि what is the full form of PDF. PDF का विस्तार रूप क्या होता है, बताओ जरा। 28 का आंसर, 28 का आंसर बताओ। तो दोस्तों portable document format will be the right answer. Portable document format ही पीडीएफ का फुल फॉर्म। किस ग्रह का नाम रोमन देवताओं के राजा पर रखा गया? किस ग्रह का नाम रोमन देवताओं के नाम पर रखा गया? I think Myanmar में ही बुशर आइलैंड है रोहिंग्यास के लिए। हाँ सही है, बिल्कुल सही है ऋषभ। रोहिंग्यास की यहाँ पर काफी समय से मतलब माइनॉरिटी है म्यांमार में, और मोस्टली देशों में जहाँ पर भी राजा होता है या शासक होता है, दो तरीके से लोग शासन करते हैं। एक तो अच्छा तरीके से डेवलपमेंट करते हैं, बाकी चीजें करते हैं ना, सोशलिस्ट काम करते हैं, या फिर विभाजन का कार्य करते हैं, है ना। जो मेजोरिटी है उसको प्लीज करते हैं और उकसाते हैं कि माइनॉरिटी को आप मारिए, तो उससे क्या होता है कि आपको कुछ बिना करे ही आपको सत्ता मिल जाती है। सो ग्रह, किस ग्रह का नाम रोमन देवताओं के नाम पर है? तो आंसर बनेगा Jupiter is the right answer. Jupiter will be the right answer. Jupiter was associated with many mythological and religious belief of many culture. Roman देवता, रोम, रोमन जो गॉड है उनका नाम है जुपिटर, उनके नाम पर रखा गया है। जुपिटर जो है वो सूर्य भगवान के पांचवें फिफ्थ ऑर्डर में आ जाता है, याद रखेंगे सभी लोग, ठीक है। और 12 साल लगता है इसको एक रेवोल्यूशन पूरा करने के लिए।
Venus is the goddess of beauty like Barbie. अच्छा, आंसर, निम्नलिखित में से मुक्त बाजार का सर्वोत्तम उदाहरण क्या है? What is the best example of free market of the following? एक बाजार जहाँ वस्तुओं को निःशुल्क लाया जा सकता है, या फिर सरकार के स्वामित्व का बाजार, या फिर सरकार जहाँ पर वस्तुओं की भारी छूट मिलती है, या फिर बाजार या मांग जहाँ आपूर्ति से मूल्य निर्धारित होता है। क्या बनेगा आंसर? बहुत ही आसान सी चीज है दोस्त। देखो यार मेरी बात समझना ध्यान से। मुक्त बाजार का मतलब यह है कि जिस पर सरकार का कंट्रोल ना हो, है ना, जिस, जिस कौन सी चीज कितने तरीके से बनेगी, कैसे बनेगी, ये डिसाइड करना पूरा का पूरा किस पर निर्भर करे, मार्केट पर निर्भर करे। तो मांग और आपूर्ति जहाँ पर बाजार ही निर्धारित करता है उसे ही मुक्त बाजार कहते हैं। D will be the right answer. मतलब डिमांड एंड सप्लाई का कॉन्सेप्ट है। किसका सब कॉन्सेप्ट है? डिमांड एंड सप्लाई का कॉन्सेप्ट है। लेकिन डिमांड एंड सप्लाई का कॉन्सेप्ट भारत में लागू नहीं होता है। जब यहाँ पर लोगों की नौकरियाँ जाती है, आपदा होती है, बाकी चीजें होती हैं, तो लोग ब्लैक मार्केटिंग करने लगते हैं और इसीलिए ब्लैक मार्केटिंग के कारण डिमांड एंड सप्लाई का जो, जो लॉजिक है, जो कॉन्सेप्ट, वो बिगड़ जाता है। तो भारत के कॉन्सेप्ट में ऐसा नहीं, यही कारण है कि देखो आज रोजगार भी जा रहा है, हर एक चीज जा रही है, फिर भी दाम बढ़ते जा रहे हैं। क्यों बढ़ रहे हैं? एक काला बाजारी वाली सिस्टम भी यहाँ पर आ जाता है। चलो आपको बताना है which of the following is not related to the centre, not related. इनमें से ऐसी कौन सी चीज है जो बीच में लिखे हुए शब्द से मेल नहीं खाती है, या उसके विषय में नहीं है, या उससे संबंधित नहीं है। तो सभी जो चीजें लिखी हैं इनको ध्यान से पढ़िए और बताइए कि ऐसी कौन सी चीज है जो बीच वाले शब्द से मैच नहीं करती है। पहली चीज लिखी है कि इनका उपनाम अमित्र, अमित्र घात था, दूसरा प्रिंस जे-, जेम्स प्रिंसेप है, तीसरा कलिंग का युद्ध, चौथा उपगुप्त, पांचवा धार्मिक का स्तूपा और छठवां लिखा है रमिदेई स्तंभ का लेख। तो दोस्तों आपको पता है कि अशोक का उपनाम प्रियदर्शी दर्शनी था, ना कि अमित घात। अमित घात बिंदुसार का था, तो ये हो गया गलत। जेम्स प्रिंसेप पहले व्यक्ति थे जिन्होंने इनके शिलालेखों की लैंग्वेज को डेसिफर किया था। जेम्स प्रिंसेप कौन है? जिन्होंने अशोक के शिलालेखों की लैंग्वेज को डेसिफर किया था। कलिंग का युद्ध, कलिंग का युद्ध लड़ा था, बिल्कुल सही है। इसी के बाद उन्होंने बौद्ध धर्म अपना दिया, खारवेल राजा याद रखेंगे।
उपगुप्त कौन व्यक्ति था? उपगुप्त पहला वो व्यक्ति था जिन्होंने अशोक को इन्फ्लुएंस किया था कि आप बौद्ध धर्म को अपना लीजिए। धामेक का स्तूपा इन्होंने बनवाया था, धामेक उत्तर प्रदेश की बात हो रही है। और अगर हम बात करें रमणदेव स्तंभ लेख, तो ये सबसे छोटा स्तंभ लेख है। ये क्या है? सबसे छोटा स्तंभ लेख है जो अशोक ने बनवाया है। ये चीज भी आप याद रखिए। आपको इनमें से पता करना है कि कौन सी ऐसी चीज है जो सरदार वल्लभ भाई पटेल से रिलेटेड नहीं है। Which of the following is not related to Sardar Vallabh Bhai Patel? Sir मेरे एक चाचा जी की डेथ हो गया हार्ट अटैक से। अरे दैट्स दैट्स वेरी सॉरी दोस्त, आजकल ऐसा बहुत हो रहा है। अपने परिवार का ख्याल रखें, सभी लोगों का ख्याल रखें, आपस में एक दूसरे की सहायता करें। रेस्ट इन पीस, आपके चाचा जी को आत्म शांति मिले। व्हाट्सअप पॉलिसी कुछ भी नहीं है, आपको कुछ अफेक्ट नहीं करेगा, और व्हाट्सअप पॉलिसी केवल उनको अफेक्ट कर सकती है जो बहुत ज़्यादा पॉलिटिक्स वगैरह में है, उन्हीं को अफेक्ट कर सकती है। दोस्तों सरदार वल्लभ भाई पटेल ने बारदोली के सत्याग्रह को लीड किया था और सरदार की उपाधि बारदोली की महिलाओं ने ही नहीं दी थी, ये बात भी सही है। पहले गृह मंत्री थे, बिल्कुल सही है। प्रांतीय समिति अध्यक्ष थे, बिल्कुल सही है। खेड़ा सत्याग्रह किया था, बिल्कुल सही है। जो चीज गलत है वो है सी वाला पार्ट। कैसे गलत है देखो दोस्तों, सरदार वल्लभ भाई पटेल 1930 में कांग्रेस के अध्यक्ष नहीं थे, बल्कि 1931 में कांग्रेस के अध्यक्ष थे। ये चीज गलत है, बाकी चीज सारी की सारी सही है। So D will be the right, sorry C will be the right answer, not D. Bismarck of India कहते थे, बिल्कुल सही है ये बात। बारदोली सत्याग्रह सब कुछ सही है। खेड़ा का सत्याग्रह इनमें भी पार्टिसिपेट किया था, ये भी सही है, but C is the wrong answer. उन 1931 में कांग्रेस के अध्यक्ष थे, ना कि 1930। 1930 में जवाहरलाल नेहरू, बिल्कुल सही है। बात समझ में आ गई? तो गलत ध्यान से पढ़ोगे तो सही निकलेगा, अदरवाइज सब गलत करते चले जाओ। निर्वाचन आयोग के बारे में कौन सी चीज गलत लिखी हुई है आपको बताना है। Which of the following is wrong about निर्वाचन आयोग। निर्वाचन आयोग का उल्लेख आर्टिकल 324 में किया गया है। निर्वाचन आयोग में तीन आयुक्त होते हैं जिन्हें हम चीफ इलेक्शन कमिश्नर कहते हैं, है ना। इसके अलावा इनका कार्यकाल पांच वर्ष का होता है, ठीक है। इकसठवें संविधान संशोधन और बानवे संविधान संशोधन निर्वाचन आयोग से संबंधित है और दसवीं अनुसूची भी इसी से संबंधित है। कौन सी चीज गलत है?
दोस्तों आपको ये चीज पता है कि दसवीं अनुसूची में एक चीज ऐड की गई थी जिसका नाम था दल बदल कानून। क्या नाम था दोस्तों? दल बदल कानून। और दल बदल कानून आप सबको पता है कि निर्वाचन आयोग से ही रिलेटेड है ये, राइट। ये दल बदल जो कानून है इसे अप्लाई करने का काम भी इसी से संबंधित है जो कि बावनवें संविधान संशोधन में आया था। तो बी और सी दोनों ही सही है, लेकिन आपने एक चीज ध्यान नहीं दी है, वो है ये कार्यकाल इनका पांच वर्ष लिखा है जो कि गलत है। निर्वाचन आयुक्त का कार्यकाल छह वर्ष या फिर पैंसठ वर्ष, जो पहले आ जाए वो आंसर सही होगा। ठीक है, तो राइट आंसर इसका क्या होगा? छह वर्ष वाला आंसर सही होगा। बाकी चीजें सबको सही लिखी हैं, एक दो तीन चार और पांच, ये सभी चीजें सही लिखी हैं, लेकिन कार्यकाल गलत लिखा है। कार्यकाल इसका पांच वर्ष नहीं होगा बल्कि छह वर्ष होगा। समझ में आया? अब गड़बड़ी कर रहे हो। बिहार के बारे में कौन सी चीज गलत है? ये अगर किसी ने गलत किया तो मैं बता रहा हूं आपको, मैं कंप्यूटर में घुस के आ जाऊंगा आपके सामने और मुक्का मार दूंगा, सही बता। दोस्तों ये मोस्ट पॉपुलेशन नहीं होगा, यहां पर मोस्ट पॉपुलेशन डेंसिटी होगा, बस यही गड़बड़ है। मोस्ट पॉपुलेशन नहीं होगा बल्कि मोस्ट पॉपुलेशन डेंसिटी होगा, बस यही गड़बड़। बाकी सब सही है, बाकी सब खैरियत है। मधुबनी आर्ट बिहार से रिलेटेड है, बिल्कुल सही है। बिहार की राजधानी पटना, इसकी स्थापना उदयन ने की थी, बिल्कुल सही है। बिहार में स्थित नालंदा यूनिवर्सिटी का निर्माण किसने कराया था? कुमार गुप्त ने कराया था, बिल्कुल सही है, ये बात भी सही है। वाल्मीकि नेशनल पार्क जो कि नेपाल तक जाता है, नेपाल को भी टच करता है, ये भी यहीं पर है। बाकी जाट जटिन लोकनृत्य भी बिहार में है, लेकिन जो गलत है वो यही है कि डेंसिटी इसकी हाईएस्ट है लेकिन पॉपुलेशन हाईएस्ट नहीं है। सबसे ज्यादा पॉपुलेशन उत्तर प्रदेश की है, ये याद रखना। ब्लड के बारे में कौन सी चीज मैच नहीं करती है? Which of the following is not related to blood? हाँ, बच गए तुम हमारे मुक्के से।
अगला प्रश्न, which of the following is not related to blood? Haemophilia एक बीमारी है, विटामिन के, spleen, bone marrow, Karl Landsteiner, islet of Langerhans, haemophilia. Answer आने लगा है। कुछ आंसर अब अच्छे आंसर ए दे रहे हैं, कुछ ई दे रहे हैं, कुछ ए दे रहे हैं, कुछ ई दे रहे हैं। तो दोस्त मेरे भाई, बात ध्यान से समझना, हीमोफीलिया एक बीमारी है जो ब्लड में मौजूद फैक्टर नाइन की कमी से होती है। इस दोस्तों इस बीमारी में ब्लड क्लॉटिंग नहीं होती, और जब ब्लड क्लॉटिंग नहीं होती है तो इंसान को जब भी कट जाएगा तो उसकी सीधे सीधे मृत्यु हो जाएगी। इस बीमारी को रॉयल डिसीज भी कहते हैं, क्योंकि ये बीमारी ब्रिटेन की महारानी को भी थी, उन वो और उनके बहुत सारे वंशज इसी बीमारी की वजह से मर गए। विटामिन के ब्लड क्लॉटिंग के लिए बहुत महत्वपूर्ण होता है। जिन भी लोगों में विटामिन के की कमी होती है, एक मिनट, जिन भी लोगों में विटामिन के की कमी होती है उनकी ब्लड क्लॉटिंग प्रॉपरली नहीं हो पाती है, राइट। नेप्थाक्यूनोन और फाइलोक्यूनोन ये इसके केमिकल नेम है। दोस्तों स्प्लीन को हम बैंक ऑफ आरबीसी कहते हैं, बैंक ऑफ आरबीसी और डब्ल्यूबीसी कहते हैं, और साथ साथ में इसे ग्रेवयार्ड भी कहते हैं, है ना, मर भी यहीं पे जाती हैं तो ग्रेवयार्ड कह लो, इसे ग्रेवयार्ड भी कहते हैं, graveyard of RBC and WBC. ठीक, आगे देखो, बोन मैरो में आरबीसी और डब्ल्यूबीसी का जन्म होता है, याद रखेंगे। बोन मैरो में मौजूद होती है एक सेल जिसे कहते हैं स्टेम सेल, और इसी स्टेम सेल में इनका जन्म होता है। कार्ल लैंडस्टीनर ने ब्लड ग्रुप की खोज की थी, है ना, किसकी खोज की थी? ब्लड ग्रुप की खोज की थी। लेकिन आइलेट ऑफ लैंगरहैंस से इंसुलिन निकलता है जो किसी भी तरीके से ब्लड से संबंधित नहीं है। यहां आके टेंशन कम हो जाता है, ब्रेन में सुकून रहता है सर, थैंक्स। <laughs> अच्छा, नेक्स्ट क्वेश्चन, मानव शरीर में प्रचुर मात्रा में कौन सा तत्व पाया जाता है? सबसे ज्यादा कौन सा एलिमेंट पाया जाता है? कमेंट करो फटाफट।
मानव शरीर में प्रचुर मात्रा में कौन सा तत्व पाया जाता है? आयरन पाया जाता है, कार्बन पाया जाता है, नाइट्रोजन पाया जाता है, ऑक्सीजन पाया जाता है। तो आंसर क्या हो जाएगा भाई हमारा? Oxygen is the right answer. सबसे ज्यादा ऑक्सीजन, उसके बाद में कार्बन, हाइड्रोजन, ये सब पाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, तो अगर हम देखें तो पैंसठ परसेंट मात्रा ऑक्सीजन की है, उसके बाद में अठारह दशमलव पांच परसेंट कार्बन है और हाइड्रोजन लगभग नौ दशमलव पांच परसेंट होता है, नाइट्रोजन थ्री पॉइंट टू परसेंट होता है। तो आपको याद रखना है कि मानव शरीर में ये सभी चीजें मौजूद होती हैं, कार्बन ना ऑक्सीजन, फिर उसके बाद में क्या, कार्बन, हाइड्रोजन और नाइट्रोजन। टेबल शर्करा, टेबल शर्करा मतलब चीनी, जो हम लोग घर में खाते हैं ना, चीनी लेके आओ, शुगर लेके आओ, तो वो कह रहे हैं कि शुगर क्या है, बताइए शुगर क्या है? What is sugar? Sanu Yadav ने लिखा है, सानू यादव, वाह क्या कमेंट है भैया, और कुछ भी लिख सकते हो तुम। तो आंसर बनेगा दोस्तों sucrose. Sucrose is the right answer. Sucrose ही होता है जिसे हम टेबल शर्करा कहते हैं, C twelve H twenty O eleven. निम्नलिखित में से कौन सा एक रेशेदार प्रोटीन है? आपको बताना है which of the following is a रेशेदार प्रोटीन किसे कहते हैं। फ्रक्टोज लिख रहे हैं, गलत लिख रहा हूं दोस्तों, fructose is a wrong answer. Sir आप ऑप्शन पढ़ दीजिएगा, मुझे हिंदी पढ़ना नहीं आता। ठीक है भाई, पहला लिखा है हीमोग्लोबिन, दूसरा लिखा है एल्ब्यूमिन, तीसरा लिखा है केराटिन, चौथा लिखा है enzyme. So you have to tell कि which of the following is a fibrous protein. तो जो बाल है ना हमारे, ये फाइब्रस प्रोटीन है, जो नाखून है हमारे, ये भी फाइब्रस प्रोटीन है। तो बाल और नाखून दोनों के दोनों केराटिन के बने होते हैं। C is the right answer. दोनों के दोनों केराटिन के बने होते हैं। C is the right answer. याद रखेंगे keratin will be the right answer. Next question, vitamin B six की कमी से पुरुषों में कौन सा रोग हो जाता है? पहला लिखा है रिकेट्स, दूसरा लिखा है स्कर्वी, तीसरा लिखा है बेरी बेरी, बेरी बेरी, और चौथा लिखा है अनीमिया।
So you have to tell कि विटामिन बी सिक्स की डिफिशियंसी से कौन सा रोग हो जाता है। Which disease caused due to deficiency of vitamin B six. Vitamin B six का केमिकल नेम है दोस्तों पायरोडॉक्साइन। क्या है? पायरोडॉक्साइन, याद रखेंगे सभी लोग, बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। अच्छा, रिकेट्स विटामिन डी की कमी से होता है, ये याद कर लो। स्कर्वी विटामिन सी की कमी से होता है, बेरी बेरी विटामिन बी वन की कमी से होता है, बी वन, बी वन की कमी से होता है, और एनीमिया विटामिन बी सिक्स की कमी से होता है पुरुषों में, और महिलाओं में बी ट्वेल्व की कमी से। कौन सा इनमें से प्लांट हार्मोन नहीं होता है? Which plant hormone does not contain in the plant. इनमें से मतलब पौधे में कौन सा प्लांट हार्मोन नहीं होता, ये क्वेश्चन पूछा गया। तो which of the following is not a plant hormone. English में क्या बोलेंगे? Which of the following is not a plant hormone. पहला ऑप्शन है ऑक्सिन, साइटोकाइनिन, ऑक्सीटोसिन और जिब्रेलिन। मॉस्किटो काटिंग, अच्छा भाई लाइक नहीं बढ़ रहे हैं दोस्त, लाइक बढ़ाओ, लाइक क्या होगा? Oxytocin is the right answer. बात समझ रहे हो? ये ऑक्सीटोसिन लेकिन प्लांट्स में यूज किया जाता है। कैसे किया जाता है? प्लांट में इसके इंजेक्शन लगा देते हैं तो प्लांट्स का जो साइज है वो बड़ा हो जाता है। ऑक्सीटोसिन के इंजेक्शन अगर जानवरों में लगा देते हैं तो वो ज्यादा दूध देने लग जाते हैं। जिब्रेलिन से क्या करते हैं? बौने पौधों को बड़ा किया जाता है, बौने पौधे बड़े हो जाते हैं जिब्रेलिन से। साइटोकाइनिन से सेलों की वृद्धि होती है, ज्यादा सेल का डिवीजन होता है तो साइटोकाइनिन हो जाएगा। ऑक्सिन क्या करता है? एलोंगेशन करता है, बड का जो तना होता है उसको बड़ा करने का कार्य करता है। और ऑक्सिन के बारे में एक और इंपॉर्टेंट चीज है कि ये लाइट से अफेक्ट होता है, प्रकाश जैसे जैसे पड़ता है वैसे वैसे ऑक्सिन उसके अपोजिट डायरेक्शन में मूव करना स्टार्ट कर देता है। तो ये क्वेश्चन भी पूछा गया था कि ऐसा कौन सा हार्मोन है प्लांट हार्मोन जो लाइट से कहीं ना कहीं अफेक्ट होता है, तो वो ऑक्सिन हो जाएगा। तो चालीस क्वेश्चन थे टोटल आज की क्लास में जो मैंने आज आपको कराए हैं। जो भी लोग Unacademy पे सभी चीजें बैच में रह के पढ़ना चा-, पढ़ना चाहते हैं, कंप्लीट एनालिसिस करना चाहते हैं, देखो तो वो प्लस भी ले सकते हैं। प्लस के फायदे क्या है? प्लस का ये फायदा है कि आपको पूरा बैच पढ़ाया जाता है, एक एक चैप्टर आपको थ्योरी कराई जाती है, उसके बाद में उसका एमसीक्यू कराए जाते हैं। तो कंप्लीट जो कंप्लीट सिलेबस कंप्लीट किया जाता है तो वो है प्लस के क्लास। इसमें जितने भी एजुकेटर हैं आप सबसे पढ़ सकते हैं, सभी सब्जेक्ट पढ़ सकते हैं, सारे बैच में एनरोल कर सकते हैं। और यहाँ पर जो फीस है वो टाइम के हिसाब से है, फीस टीचर के हिसाब से, कोर्स के हिसाब से या फिर किसी बैच के हिसाब से नहीं है, सभी आपके लिए फ्री है।
एक महीने की फीस तेरह सौ रुपए है और बारह महीने चौबीस महीने की फीस सात हजार आठ सौ रुपए, मतलब चौबीस महीना सस्ता पड़ता है पर पर, पर महीने मंथ के हिसाब से। लेकिन अगर आप मेरा कोड यूज करेंगे योगेंद्र, तो इससे आपको ये सारी की सारी फीस टेन परसेंट कम हो जाएगी। मेरा कोड क्या है? योगेंद्र, इससे आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा। तो बेस्ट तरीके से पढ़ने के लिए सब्सक्रिप्शन लेना बहुत ही जरूरी है। दूसरी चीज आप समझ लीजिए, हर संडे को Unacademy का कॉम्बैक्ट होता है। यही सब्सक्रिप्शन अगर आप फ्री में जीतना चाहते हैं तो फिर आपको एकदम अपना हुनर दिखाना पड़ेगा। हुनर कैसे दिखाएंगे? Unacademy में जो संडे में जो कॉम्बैक्ट होता है, अगर आपकी एक से लेके तीन तक रैंक आती है तो पूरा सब्सक्रिप्शन आपके लिए फ्री। चार से लेके दस रैंक आती है तो सेवेंटी फाइव परसेंट फीस में कमी हो जाएगी। ग्यारह से लेके पचास रैंक आती है तो पचास परसेंट स्कॉलरशिप, और इक्यावन से लेकर पांच सौ तक आती है तो पच्चीस परसेंट की स्कॉलरशिप आपको मिलती है। ठीक है भाई, चलो तो आज की क्लास को हम यहीं पे खत्म करते हैं, यहीं पर ओवर करते हैं। आज रात वाली क्लास के बारे में बता देता हूं। आज रात में मैं पढ़ाऊंगा लाइट और साउंड, साइंस का लाइट एंड साउंड। क्या क्या मिलेगा? प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चंस इससे रिलेटेड, साथ साथ में थ्योरी। क्लास की फीस कितनी है? फ्री है, फ्री है, कोई पैसा नहीं है। तो this is a free class. कैसे ज्वाइन करना है, इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मेरा Unacademy का प्रोफाइल है, क्लिक करिए, Unacademy के प्रोफाइल पर जाइए, मुझे फॉलो करके आइए। और अगर आप पहली बार देख रहे हैं तो कोड अप्लाई करना पड़ेगा। कोड क्या है? योगेंद्र, मेरा जो नाम है यही मेरा कोड है। ये कोड अप्लाई करके आप फ्री क्लास को एनरोल कर सकते हैं। ठीक है, तो ये साढ़े नौ बजे वाली क्लास के मैंने बता दिया कौन सा टॉपिक रहेगा आज का, लाइट और साउंड। चलो भाई, आज यहीं पे खत्म करें क्लास को, यहीं पर ओवर करते हैं। ठीक है दोस्तों, चलो बाय बाय, टेक केयर, अपना ख्याल रखें, अच्छे से रहें, अपनी फैमिली का ख्याल रखें। रात में मिलते हैं साढ़े नौ बजे वाली क्लास में, तो इसे ज्वाइन करना ना भूलें। ठीक है भाई, चलो।